तो देखिए मैं देख रही हूँ मैं ड्रामा सिलिल पाकिस्तानी जो मुझे बहुत बेसभी से इसका इंतिजार रहता है मैं हर अपते वेट करती हूँ और मंडे को आता है तो तुजडे को मैं सुबा मॉर्निंग में और बहन को यी बुला लेती हूँ चल दोनों बहन साथ मे देखेंगे और टीवी में ज्यादा अच्छा लगता है तो यहां पे खतम हो गया है और मैं सबजी बिलेके आ गये थी तो सबजी को पहले बोली साफ आफ करके रख देते तो अच्छा रहेगा तो यहां पे सबजी निकालके बैठे हैं उसके बाद फिर चाय पी चाय पीने चाय दियें और हम दोनों बहन भी बैठ के चाय पीए और देखिए आप सबको दिखाती हूं मैं तो यह देखिए यह मेरा गार्डन है जो पिछले ब्लॉक में दिखाई थी जो मैं सफाई की थी उसको और यहां पेना यह माली भाहिया को मैं बुलाई थी उनका नंबर ले अच्छे हैं उनको बलाई थी मैं तो आते आते वो बहुत लेट कर दी इतना लेट में आया है मैं खाना भी नहीं बनाई हूं और मैं भाहिया के पीछे लगी हूं कि यह कर दो वह कर दो एक्चल मैं जो प्लांड लाई थी ना वो सब थ्वासम नर्म हो रहे थे मुर्जा र अगर था तो मुझे डल लर था खराब मत हो जाए इतना मतलब महनत से लाई हूं और इतना मतलब महबब से लाई हूं महनत तो नहीं बोलूंगे महबब से लाई हूं तो खराब मत हो जाए तो भाईया ने फिर वो दवात रहता है खाद और कुछ उसका तो वो सब भी लेकर तो एक साथ नहीं कर सकती इसलिए सोची थी थे ना मैं अपने गार्डन को ना को अच्छा बनाओं और मेरे जो मदेनलों का सपना है उसको पूरा करूं मैं उनको बहुत पसंद था इसलिए मैं और भी ज्यादा ध्यान दे रही हूं इतना टेंसन टेंसन में चल रहा था लाइ आप ऐसा है तो तो यह काम हो जागा तो म्जह अच्छा लएगा और जांजा ना सरुसो का एक तरफ लगा रहे थे बहुत पसंद मैं चार्शे कान और सबारा एक मैं अपने वेडरूम में भी रखी हूँ, दो ली थी और एक हाल में रखी हूँ और एक हाल में रख दी कि अच्छा लएगा हाल में फिर यहाँ पे ना मेरा काम ना फैला ही हुआ था पुरा बहुत लेट हुगे भाईया हैं ना खाना बना था, ना किचन साफ हुआ था बरतन धुले थे, ना सबजी फिर मैं इतना मुस्किल से जल्दी-जल्दी करी हूँ, मैं इतनी ठकान हो गई मुझे फिर भी मुझे खुसी लगा कि माली भाइया को बुला कि कहना मैं काम कर ली और मैं ये छोट-छोटी खुसी मुझे बहुत अच्छी लगती है देखना मैं कितना मतलब अपना enjoy कर रही हूँ और साम के समय नमाज के बाद ना मैं कि ये money plant को भी मैं अच्छे से सजा रही हूँ ये भी ना मुर्जा गिया था मैं ये पानी ये खाट डाले इसमें दवाई डाले वो ले ठीक हो जाएगा अपने कोई दिकत नहीं है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है money plant ऐसे सजाना मैं अपने घर को बहुत अच्छे से सजाना सजाने का मतलब सौक रखती हूँ हुँ मैं ऐसे हर औरत रहती है अईसा नहीं है हर औरत को लगता अपना घर उसके लिए जन्नत है और अपने घर को वो ताज महल समझती है सजाती है तो सजाना चाहिए भुड़त चोटी से दुनिया होती है तो बस यहां पर देखी है और इसका भी ना पानी हो गया था मैं देखें चेंज कर देती हूं तो यहां पर क्यों ना मैं पिक ले लूँ तो गुंगुन मेरी पिक ली यहां पर वीडियो भी ले ली और यह देखी आपको मिलाती हुआ अपने न्यू महान से जो यह देखो यह ना अमन को बहुत पसंद है अमन चुट चुटा ना बच्चा मुर्की का रख लिया हला के ठं अच्छे एक फिर भी नहीं रहने दो तो यह ना मैं कई दिन सोची थी आप सबको दिखाऊंगी या बताऊंगी मैं अब मुझे ना मौका ही नहीं मिल रहा था तो मैं सोची क्यों आज यह ना खोल दी थी मैं इसको तो बस घर में घूम रहे तो मैं ले लिए इसकी भी मुझे बहुत पसंद है एक्च्छल में यह मेरी मदा इनलौ को ना ममी जी को बहुत पसंद था उनका इक सपना था कि मैं गार्डन को आगन एरिया को ना अच्छे से किनार के नर्बू जगा वैसे छोड़ करके मिल्टी डाल के रखे थे कि मैं उसमें प्लाइंड सब लगा प्लाओंगी और एक तरफ फॉलुल का उस उनका सपना था यह जब वह थे ना तो गार्जन थे तो मैं मुझे सब चिकतना ज्यादा नहीं था मुझे था कि उनलों का ख्याल कैसे रखना उनलों का खाना टाइम से देना पीना बच्चों सम्हालना यह सब था अब अभी जब है और मम्मी को पसंद था इसलिए मैं कर रही को उनको अच्छा लगता था यह चीज़ वो गार्डन एडिया देखना चाहते थे तो इंसालला मैं कोसिस कर रही हूं सुरवात कर दी हूं मैं अभी स्टार्ट कर दी हूं माली को बला कर हर महने माली आकर को उसको देख कर हैं नहीं बहुत सही लिए वो जो भी समान का खादवात का पैसा लिए और चार्ज ना वो सौर उपियस रिपली है विचारे ने अच्छे हैं बोले महने में आऊँगा जब दीदी आपको लाईगा तो मुझे बुला लेना तो आप मुझे बुला लेना और मैं आकर महने मे नंबर लेना चाहता है तो मुझे करें के नंबर में दे दूंगी उसमें वहिया का जो लोकल डायपूर में है और बाकी दूरवाले को तो नहीं हो सकता ना क्योंकि वह जहां रहते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगा यह सब लगा कि आज घर को इसा लगता ना मैं बाग मुझे बहुत अच्छा लएगा मैं अपनी खोशी फिर सी ना धूंडती हूं मुझे अच्छा लगता है छोटी श्टी खोशी अपने घर को कैसे सजाएं अपने अपना मैं चाहती हूं जिस घर में हम रहते हैं पुरा टाइम देते हैं हम हाय स्वाइब जो भी लेडिस से जो घर में जाए तर टायम देते हैं और वाहर से चाहित बाहर तो मैं बहुत मजबूरी महीं जाती हुँ मुझेसा लगता मैं घर में रह एक अपनी घर को ऑच्छे से प्यार से सजाओück की बच्चों को घर को अपने आपको बस मेरी इतनी दुनिया है बहुत चोटी से दुनिया है मेरी लेकिन कोई साइद इसको समझ नहीं पाया और सब खतम कर दिया कोई बात नहीं मैं हिम्मत नहीं हारी हूँ और मैं अपने घर को फिर से सजाओंगी हाला कि यह घर मेरा नहीं है मेरा बच्चो का है प्रद पर में हमाने और कोई घर नहीं होता है ऑपने बच्चों के हैसि-दों के ने हुआ नियुकर को लिए तो तो मेरा कोई घर नहीं है और खैर कोई बात नहीं है अल्ला देगा मुझे मुझे यकीन है अल्ला पे कि एक दिन मेरा भी अपना एक नाम होगा पहचान होगा तो अल्ला पाक घर में देर है अंधेर तो है नहीं तो शायद वो मकाम मुझे भी मिलेगा अल्ला पाक देंगे तो तो घर कोई वातनी जहां रहते हैं जिस घर में रहते हैं तो वह अपना है अपना समय बच्चों का है मतलब मेरा है मैं अपने समझ के करती हूं यह है कोई लालच नहीं है मैं लालच से नहीं हूं उनको लगता होगा मेरे हस्बंड को कि लालच से है मैं सिर्फ अपने बच्च को मैं प्यार सजाओं और इसमें खुस रहनी कुस करती है खुसी बहुत इतलब बहुत बड़ी चीज होती है जो हर किसी के नसीब में नहीं होती है इनसान सब कुस रहके भी खुस नहीं रहता है लेकिन अलहम्दो इल्हाम्दो इल्ला मैं उन्हें इतना अच्छा लगता है कि मैं इतने टेंशन में भी अलम्दुल्ला मैं खुस हूँ, बहुत सकून में हूँ, इतनी नान में हूँ और कभी लगता है तो कभी रो लेती हूँ, अल्ला से दुआ मांग लेती हूँ, तो हिम्मत और सबर आ जाता है तो जिन्दगी बस इसी तरह गुजर जाएगी आसान होगी आज जो दिक्कते तकलीफ हैं साइद वो कलना रहे मैं तो अल्ला से गुमान कर जितना बुरा होना था होगी अब इंशालला मुझे अच्छे पलका अच्छे वक्त का इंतिजार अच्छे से मां अच्छे षक्त की मैं अच्छे साइद यहां इसके पास भी यह उसके पास वह मां हमती है तो जो चीज अपारी हित्त हैं से अच्छेप इंध्यु आप अब देखो अपने लिए सोचो अगर गौर फिकर करोगे न कि हमारे पास क्या नहीं है सेहत असी है सबसे बई दौलत है निमत है तो वो हम है अगर सही सलामत आज अच्छे है तो यह अलहमदो इल्ला को सुकर लाख लाख मनाना चाहिए इंसान को ना कि जो चीज़ नहीं है उ इसके लिए हम अफसोस करें उसके लिए अल्ला पाक से सिकायत करें यह नहीं होना चाहिए इंसान को तो मैं तो बहुत अपने दिल से अल्ला का सुका अदा करता हूँ कि अल्ला मैं अच्छे सो हूँ थोड़ी दिकत परसानी वक्ती तोर की है वो हट जाएगी ठीक हो जाए सब्सक्राइब मैं अगर दूसरों को जो चीज़ दोगी ना मेरे साथ नियों दुसरों को दोगी ना तो अल्ला वो दुआ मेरे मेरे मुझे भी लगे का कर मैं किसी को बद्धुआ देँ को शू काटू राज दिन सरापूं उसको बैठ करके वो चीजे मुझे फिर अच्छ की हुई नहीं कोई मुझे समझा ही नहीं मैं उस नेचर की हुई नहीं कि मैं ना किसी से जलूँ चीरूँ तो मैं तो यह सोशती हूँ छोटी जिंदगी है हर बात पर खुस रहो क्यों कि लौट कर यादे आती हैं वक्त नहीं तो जो आज है आज मैं अपने बच्चों साथ और एक हजार से एक लाग भी हो जाएगा इन्शाला अला ने चाहा तो बहुत जल्द हो जाएगा और जो बहुत खुसी है इस पात की कि इतने कम समय में आप सब ने मुझे इतना प्यार दिया कि एक हजार सस्क्राइबर में रहो गया है तो एक हजार की खुसी मुझे बहु तो मुझे इस वाख की खुशी है अगर लपाक एक दरवाजा बंद करते हैं तो उससे पहले दूसरा दरवाजा खोल देते हैं ऐसा नहीं एक दरवाजा बनता लपाक दूसरा तीसरा बहुत सारे आपको लएगा कि नहीं यह बंद हो गया में इसाथ ऐसा क्यों हुआ लेकिन अगर बहुत अल्लापाक मेरे साथ है और मुझे एक इंसान के चले जाने से जिन्दगी खातम नहीं हो जाती है और कोई जीना नहीं छोड़ देता है जो गया अपना कभी था यह नहीं साइद किसमत में नहीं था जब तक असाथ लिखा तब तक था साथ में तो उस बात को स Weg साओниने से जाइदा आपसोच करने से कौई फायदा नहीं है तो मैं सब्सक्राइब करना चाहते है तो जो भी मेरी पहने वीडियो देखरी है अल्ला पर यकिन रखना पहला और दूसरा हिम्मत कभी नहीं हारना कि आप कम जोड नहीं हो तो में वीडियो देख रहे हैं मेरा मतलब दिल से सबके लिए दूआ है अब मैं चाहती हूं हर लड़की को अल्ला हिम्मत दे सबर दे कि अपनी जिंदाई की राई जी सके और इशाला आगे व्लॉग में मैं बात करूंगी आप सब के मुझे बहुत अच्छा लगता बात करना ब्लॉग बहुत लंबा हो जाएगा आप सब को हिसी तरह हिम्मत में इ बहुत अच्छा लगेगा आप सबको तो चलो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखना मुझे दवाव में आद रखना अल्ला हाफेज